सल्मा आपी ने आपके लिए बिजवाए हैं अरे वाँ, कैसी रही तुम्हारी चाई की दावत? बहुत मज़ा आया अम्मी, अनीका भी आई थी अम्मी, आपको पता है, अनीका ने अपनी क्लास में औरतों के विरासती हकूप के बारे में सीखा था तो वो चाहरी थी के हम सबको भी बताएं अम्मी, नाराजान की विरासत में से आपको कुछ मिला था? हाँ, बिल्कुल, मुझे मेरा हिस्सा मिला है, तुम बताओ, अनीका ने क्या बताया? मैं बताती हूँ, वुर्षा की तीन किसमे होती है पहली जवियुल फुरूस, जिनके हिस्से मुकरर होते है दूसी असबात, जिसमें करीबी रिष्टदार हगदार होते है तीसरा जवियुल अरहाम, जिसमें दूर के रिष्टदार शामिल होते है शाबाश बेटा, लेकिन ये सुन्नी अकाइद है हम फिकाई जाफ्रिया से तालुक रखते हैं और हमारा विरासती अकीदा और काइदा और कानून सुन्नी काइदे कानून से थोड़ा मुक्तलिफ है मैं बताती हूँ फिकाई जाफ्रिया के कवाइद के मताबिक विरासत में जवी उल अरहाम की कोई गुंजाइश नहीं है। इसलिए दूर के रिष्टेदारों का किसी भी सूरत में कोई विरासती हक नहीं होता। हमारे कानून में विरासत तीन तपकों में तक्सीम होती हैं। दूसरे तपके के वरसा हयात हैं तो विरासत तीसरे तपके में तक्सीम नहीं की जा सकती। मतलब ये है कि फिका जाफरिया यानी शिया कवाइद और कानून के मताबक अगर पहले तपके यानी वालदین, बीवी और बच्चे मौजूद हैं तो दूसरे और तीसरे तपके के अफराद का जायदात पे कोई हक नहीं बनता। मिसाल के तौर पर अगर मतवफी के वुर्षा में सिर्फ एक बेटी और एक भाई है क्यूंकि बेटी पहले तपके से है और भाई दूसरे तपके से इसलिए ऐसी सूरत में बेटी को भाई पर फौक्यत हासिल होगी और पूरी विरासत मिलेगी आधा हिस्सा जवियूल फु होने के नाते और बाकी का अधर रद के नाते रद मतलब जब सब वुर्षा के हिस्से तकसीम होने के बाद विरासत बच जाती है तो उसे वापिस जवियूल फुरूस में बाट दिया जाता है इसे रद कहते हैं तो ऐसे सब बेटी को मिल जाएगा तो बाकी लोग जैसे बी बेटा ये सिर्फ समझाने के लिए कहाता कि अगर बेटी और भाई के इलावा कोई जाएदात का वारस मौजूद नहीं तब बेटी को पूरी जाएदात का हक हासल होगा तो ऐसे फिकाय जाफ्रिया के कवाईद और कानून में जबियूल फुरूस की नौ किसमे हैं उन नौ में से छे औरते हैं बीवी, मा, बेटी, बेहन, पितरी बेहन और मादरी बेहन और इन सब के हिस्से शिया और सुन्नी कानून में एक जैसे हैं मुतवफी की बीवी को उलाद होने की सूरत में एक बटा आठ और ना होने की सूरत में एक बटा चार हिस्सा मिलेगा बेहनों का हिस्सा हम बताए चलो राबिया, अब तुम सगी बेहन का हिस्सा बताओ सगी बेहन को मुतवफी की विरासत का आदा हिस्सा मिलता है अगर दो ये दो से जायद बहने हैं, तो दो बटर तीन हिस्सा बराबर तक्सीम होता है अब एक मुश्किल सवाथ, अगर दो सगी बहन के साथ एक सगा भाई भी हो, तो भाई का कितना हिस्सा बनेगा? भाई का हिस्सा भी बहन के बराबर ही होगा ना? शाब बाश, सके भाई बहनों में जाइदात बराबर तक्सीम होती है और ये एक एहम फर्क है सुन्नी कानून में भाई का हिस्सा बहनों से ज्यादा होता है लेकिन पिद्री बहन को मतवफी की विरासत का आधा हिस्सा मिलता है अगर दो या दो से जाइद बहने हैं तो दो बटा तीन हिस्सा बराबर तक्सीम होता है और माज़ी बहन को विरासत में एक बटा छे हिस्सा सिर्फ तब मिलेगा जब मतवफी के वालदین और आुलाद हयात ना हूं और ये एक अहम मुमासलत है दोनों फिकों के कानून में बिल्कुल अब तुम दोनों ये अनीका और सलमापी को जाकर बताना अब चाय खत्म कर लें